Hello, welcome to Yasir Ali classes. I am your mathematics mentor. और बेटा कल हमने चेन रूल तक अपना डिस्कशन कर लिया था और आगे हम आज उसको ही कैरी ऑन करेंगे। और आज हम एक नया differentiation भी पढ़ेंगे, that is logarithmic differentiation. ठीक है, तो पहले मैं चेन रूल कल मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया था और चेन रूल के कुछ क्वेश्चन भी करवाए थे। एक अच्छा क्वेश्चन और हम आज चेन रूल से ही स्टार्ट करते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पर मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं। जैसे मान लीजिए कि हमें differentiation करना है d over d x of log of log x. ठीक है बेटा, लॉग ऑफ लॉग एक्स का हमें differentiation करना है। ठीक, अब मैंने आपको चेन रूल समझा ही दिया था तो कैसे हम अप्लाई करेंगे ये तो आपको पता ही है, तो उसको मैं रिपीट नहीं कर रहा। तो वही कल वाला जो हमारा चेन रूल है उसको अप्लाई करेंगे। तो उसमें मैंने आपको ये बताया था कि जो चेन रूल होता है उसमें हम ये देखते हैं कि एक्स को रिप्लेस कौन कर रहा है। ठीक है, तो बेटा हमने जो differentiation पढ़ा था d over d x of log x, हमने log x का differentiation पढ़ा था और बेटा log x का differentiation होता है वन अपॉन एक्स। ठीक है, हमने log x का differentiation पढ़ा था वन अपॉन एक्स। तो बेटा यहां देखो log ऑफ log x लिखा हुआ है, तो बेटा log x को रिप्लेस कौन कर रहा है, यहां पर x को रिप्लेस log x कर रहा है, क्योंकि यहां पर log x लिखा हुआ होना चाहिए था, लेकिन log x की जगह log ऑफ log x लिखा है। ठीक है, तो हमें तो सिर्फ इस बात से मतलब है कि log x का differentiation क्या होगा। तो बेटा log x का differentiation वन अपॉन एक्स होता है, उस हिसाब से हमारा आंसर हो जाएगा वन अपॉन, अब यहां मैं x नहीं लिखूंगा, यहां क्या लिखने वाला हूं, यहां मैं log x लिखने वाला हूं। ठीक है, मल्टीप्लाई बाई, अब हम चेन रूल लगा रहे हैं, differentiation ऑफ, बेटा जो x की जगह आ रहा है आप उसको डिफरेंशिएट कर दोगे। तो जरा देखो x की जगह कौन आ रहा है, बेटा x की जगह ये log x आ रहा है, x की जगह ये log x आ रहा है। ठीक है, तो देखो ये क्या हो जाएगा, one upon log x into, बेटा log x का differentiation कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स। ठीक है, तो बेटा log ऑफ log x का differentiation हो गया one upon log x into one upon x. तो ये one of the best question है based on the chain rule, one of the best question based on the chain rule. ठीक है, इस क्वेश्चन से हमें बहुत ज्यादा क्लैरिटी आ जाती है कि chain rule normal rules of differentiation से बेटा कैसे अलग है। ठीक है, तो हमें चेन रूल में सिर्फ क्या याद रखना है, कल मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई थी कि चेन रूल का मतलब होता है रिप्लेसमेंट। ठीक है, अल्टरनेटिव। तो बेटा x की जगह जो भी आ रहा है आप सिर्फ मल्टीप्लाई लगा करके उसका differentiation कर दोगे। ठीक है, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, इस पे हम एक क्वेश्चन और करेंगे बेस्ड ऑन दिस। देखो जरा, ये देखो क्वेश्चन नंबर टू। ठीक, इसमें हम एक क्वेश्चन और करते हैं, that is log of log x। ये तो हमने कल ही करा था शायद, हाँ ये वाला तो हम लोग ट्राई कर चुके थे।
Five minus two x की पावर फोर, ये देखते हैं, फाइव माइनस टू एक्स की पावर फोर, ठीक है, तो इसको नोट कर लो, फाइव माइनस टू एक्स की पावर फोर। बेटा फाइव माइनस टू एक्स की पावर फोर को क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। अब यहां प्रॉब्लम वाली बात क्या है कि हमने जो बेटा differentiation पढ़ा हुआ है वो हमने किसका differentiation पढ़ा है, x to the power four का differentiation पढ़ा है। X to the power four का differentiation क्या होता है बेटा, x to the power four का differentiation होता है फोर एक्स क्यूब, ठीक, x to the power four का differentiation फोर एक्स क्यूब है। अब यहां पर हमारा x to the power four तो है नहीं बेटा, x की जगह क्या आ रहा है, x की जगह फाइव माइनस टू एक्स आ रहा है। बस यही आपको पहचानना है, आपको सिर्फ क्वेश्चन को देख के ये देखना है कि x के रिप्लेस, x को रिप्लेस कौन कर रहा है, x की जगह कौन आ रहा है। तो बेटा x की जगह कौन आ रहा है, फाइव माइनस टू एक्स आ रहा है, क्योंकि यहां फाइव माइनस टू एक्स की जगह x की पावर फोर होनी चाहिए थी, कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा। अगर x की पावर फोर होती तो आप आंसर मुझे फोर एक्स क्यूब बताते, है ना। तो बेटा उस हिसाब से इसका आंसर कितना हो जाएगा, फोर एक्स की पावर क्यूब नहीं लिखेंगे बल्कि फाइव माइनस टू एक्स की पावर क्यूब लिखेंगे। ये वाली बात समझ में आई, ठीक है, क्योंकि हमारा आंसर फोर एक्स क्यूब होना चाहिए था, इस वजह से मैंने क्या लिखा हुआ है, फोर टाइम्स ऑफ, और एक्स की जगह मैंने क्या लिखा है, एक्स की जगह मैंने लिखा है फाइव माइनस टू एक्स का क्यूब मल्टीप्लाई बाई एक्स की जगह जो आ रहा है उसको डिफरेंशिएट कर दो। तो देखो जरा एक्स की जगह कौन आ रहा है, एक्स की जगह आ रहा है यहां पर मेरा फाइव माइनस टू एक्स, तो इसको हम डिफरेंशिएट कर देंगे तो मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा four into five minus two x की पावर क्यूब मल्टीप्लाई बाई, अब देखो ये फाइव तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट का differentiation कितना होता है बेटा, कांस्टेंट का differentiation जीरो होता है, और माइनस टू एक्स जो है, माइनस टू एक्स में माइनस टू बाहर आ जाएगा और बेटा एक्स का differentiation वन हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहां पर ये जो फोर और माइनस टू है, इस फोर और माइनस टू का मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर टू जा कितना हो जाएगा बेटा, फोर टू जा एट लिख दोगे, है ना, फोर टू जा कितना लिख दोगे एट, तो बेटा ये हो जाएगा minus eight five minus two x का होल क्यूब, समझ रहे हो ना। तो इसका आंसर हमारा ये हो जाएगा, क्लियर है। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस पे हम एक और क्वेश्चन देखते हैं बढ़िया सा, ठीक है, ताकि हमें भी क्लैरिटी आ जाए और आप लोगों को भी समझ में आ जाए। बेटा वीडियो पसंद आ रही हो, आप लोगों को कुछ भी समझ में आ रहा हो, ठीक है, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अच्छा एक क्वेश्चन और देखते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है। देखो ये e की power x square plus two x plus five, इसका differentiation मुझे करना है, ठीक है, इसका differentiation मुझे करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टार्ट करते हैं। भाई हमें इसका differentiation करने से पहले पता क्या होना चाहिए, पता यह होना चाहिए कि d over d x of e की पावर x क्या होता है, e की पावर x का differentiation होता है e की पावर x, समझ रहे हो? E की पावर x का differentiation क्या होता है बेटा? E की पावर x का differentiation होता है e की पावर x। इतनी बात तो मुझे समझ में आ गई। अब बेटा e की पावर x का differentiation e की पावर x होता है, यहां e की पावर x तो नहीं है, यहां e की पावर x तो नहीं है, e की पावर x होना चाहिए था, लेकिन उस x की जगह क्या आ रहा है? उस x की जगह x square plus two x plus five आ रहा है, तो नो इशू। बेटा अगर e की पावर x होता तब आप आंसर e की पावर x लिखते, तो पहले मैं लिख दे रहा हूं e की पावर x की जगह क्या लिखूंगा, x square plus two x plus five multiply by d over d x of जो x की जगह आ रहा है, तो बेटा x की जगह कौन आ रहा है, x square plus two x plus five, ये x की जगह आ रहा है, है ना। तो बेटा ये कितना हो जाएगा, e की power x square plus two x plus five, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई, और इसका differentiation तो आपको आता है बेटा, एक्स स्क्वायर का differentiation कितना होता है, टू एक्स, ठीक है बेटा, टू का differentiation और टू एक्स का differentiation टू बाहर आ जाएगा और एक्स का differentiation वन हो जाएगा, और फाइव तो सिर्फ कांस्टेंट है, उसका differentiation जीरो, तो आंसर विल बी दिस. ठीक है, समझ आ गया होगा, देखो ये वाला समझ में आ गया होगा आप लोगों के, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ताकि हम लोगों को और क्लैरिटी आ जाए। देखो एक क्वेश्चन ये दिया हुआ है, three x square plus two x plus one to the power five, ठीक है, three x square plus two x plus one की पावर फाइव, और बेटा इसका हमें differentiation करने के लिए बोल रहा है, तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि हमने जो differentiation करा हुआ है वो x to the power five का तो करा हुआ है, है ना बेटा। x to the power five का differentiation कितना हो जाएगा, x to the power five का differentiation होता है five x to the power four. ये वाली बात सारे लोगों को पता है कि x to the power five का differentiation कितना होता है, x to the power five का differentiation होता है five x to the power four. अब बेटा x to the power five का जो differentiation है वो five x to the power four है, उस हिसाब से हमारा इसका differentiation का आंसर देखो जरा कितना हो जाएगा, इसके differentiation का आंसर हो जाएगा हमारा five x to the power four है। अब बेटा x की जगह मैं क्या लिखूंगा, x की जगह लिखूंगा three x square plus two x plus one की पावर फोर। समझ रहे हो ना इस बात को? अब ये मैंने five x to the power four वहां पे लिखा हुआ है, उसकी जगह बेटा क्या लिख दिया, five three x square plus two x plus one की पावर फोर। बेटा मल्टीप्लाई बाई differentiation करोगे तो d over d x of, बेटा किसका differentiation करेंगे, जो x की जगह आ रहा है, तो बेटा x की जगह कौन आ रहा है, x की जगह आ रहा है हमारे पास three x square plus two x plus one. Clear है? अब देखो इसको करो जरा, five Three x square plus two x plus one की पावर फोर मल्टीप्लाई बाई, ये देखो जरा थ्री एक्स स्क्वायर थ्री बाहर आ जाएगा और एक्स स्क्वायर का differentiation टू एक्स हो जाएगा बेटा, तो ये कितना बन गया, ये हमारा सिक्स एक्स बन गया, तो इसका differentiation हो गया सिक्स एक्स प्लस टू बाहर आ जाएगा, एक्स का differentiation वन और बेटा वन का जीरो, तो that will be your answer. ठीक है, आई होप सो कि आप सबको समझ में आ रहा होगा। ठीक है जी, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, उसके बाद हम आप नए आज के नए टॉपिक पे आएंगे लॉग वाले पे। ठीक है, ये देखो जरा e की पावर एक्स स्क्वायर, ये और करते हैं चेन रूल पे last question, d over d x of e की पावर एक्स स्क्वायर। नाउ अब देखो समझो, हमने जो differentiation पढ़ा है वो किसका पढ़ा है, हमने differentiation पढ़ा है e की पावर x का, कितना होता है, e की पावर x ही होता है। ठीक है बेटा, <coughs> e की पावर x का differentiation e की पावर x, अब बेटा उस हिसाब से कितना हो जाएगा, e की power x square multiply by d over d x of जो x की जगह आ रहा है, तो बेटा x की जगह कौन आ रहा है, x की जगह एक्स स्क्वायर आ रहा है, तो e x square multiply by x square का differentiation होता है टू एक्स, तो that will be our answer. ठीक है, अब आपको इतनी अंडरस्टैंडिंग यहां पर चेन रूल के बारे में आ गई है कि अब कोई भी क्वेश्चन होगा वो आप आसानी के साथ कर लोगे। ठीक है, अब मैं यहां पर एक नया टाइप का differentiation आपका शुरू करूंगा, that is logarithmic differentiation. ठीक है, that is logarithmic differentiation. तो हेडिंग लगा लीजिए, हेडिंग लगा लीजिए बच्चों, logarithmic differentiation, logarithmic differentiation. मैंने आपसे कहा था ना कि हमारा अभी जो मैंने आपको बताया वो सिर्फ इतना बताया कि d over d x of log x, log कोई फंक्शन होता है उसका differentiation वन अपॉन एक्स है। बेटा अब हम इसी लॉग के बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है, इसी लॉग के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो पहले तो बेटा लॉग differentiation से पहले मैं आपको कुछ प्रॉपर्टीज बताना चाहता हूं, प्रॉपर्टीज ऑफ लॉग जो हमारी हेल्प करेंगी लॉग differentiation समझने में। तो पहले एक सब हेडिंग लगा लीजिए, properties of properties of log, log की प्रॉपर्टी। ठीक है, लॉग एक मैथमेटिकल फंक्शन है, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, क्या होती हैं वो देखें। पहली प्रॉपर्टी बेटा, अगर log x की पावर m है, ठीक है, log x की पावर m है, तो बेटा ये जो पावर होती है ना m, ये पहले आ जाएगी, इसको मैं क्या लिख दूंगा, m log x, समझ रहे हो ना। अगर log x की पावर m है तो मैं उसको m log x लिख दूंगा। ठीक, प्रॉपर्टी नंबर, अच्छा पहले इसका एग्जांपल ले लेते हैं, एक इसका एग्जांपल ले लेते हैं, वेट अ मिनट।
देखो इसका एग्जांपल ले लो, log x to the power four, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, ये जो पावर है फोर बेटा ये पहले आ जाएगी, यानी ये हो जाएगा हमारा फोर लॉग एक्स, ठीक है। अच्छा प्रॉपर्टी नंबर टू देखिए जरा, लॉग की प्रॉपर्टी नंबर टू बेटा, अगर log log x minus log y ऐसा है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको बेटा मैं लिख सकता हूं log x upon y। This is property number two. अगर log x minus log y है तो आप उसको log x upon y लिख सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने यहां लिखा log 8 minus log log 8 minus log 4, मैंने ऐसा लिखा, तो आप उसको क्या लिख सकते हो, आप उसको लिख सकते हो log 8 upon 4, समझ रहे हो ना। तो this is property number two which is very important. Property number third देखें, log x plus, sorry इसको इरेज करते हैं, हाँ तो बेटा अगर log x plus log y है तो बेटा log x plus log y क्या हो जाता है, log xy, ठीक है बेटा log x plus log y क्या हो जाता है, log xy। ये वाला समझ में आई ना। अगर log x plus log y है तो उसको क्या लिखोगे, log xy। तो अभी के लिए मुझे लगता है ये तीन प्रॉपर्टी काफी है, अभी के लिए मुझे लगता है ये तीन प्रॉपर्टी काफी है। एक मिनट, वेट अ मिनट, एक मिनट रुक जाइए, ये थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है system. Wait a while, wait a while, hmm okay वापस आते हैं। तो बेटा अभी के लिए मुझे, अरे यार तो अभी के लिए जो है वो मुझे लगता है कि ये प्रॉपर्टी काफी है और इतनी ही प्रॉपर्टी जो है वो हमारी हेल्पफुल है, ठीक है। जैसे देखो इसको, ये तीन प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई है। एक बताइए log x की power m is equal to m log x। बेटा सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई प्रॉपर्टी है वो ये है, सबसे इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली जो प्रॉपर्टी है हमारे पास वो ये है कि log x की पावर अगर m है तो आप उसको क्या लिख सकते हो, उसको m log x लिख सकते हो, ठीक है। यानी जो पावर है उसको उतार करके नीचे आगे ले आओ, ठीक है। तो log x की पावर m को m log x लिख सकते हो। और बेटा अगर log x minus log y है तो उसको log x upon y लिख लो। और बेटा log x plus log y को क्या लिखोगे, log x y लिखोगे। क्लियर है ये वाली बात, ठीक है। अब ये प्रॉपर्टीज हमारी हेल्प करेंगी क्या पढ़ने में, log differentiation पढ़ने में, ठीक है। तो अब हेडिंग लगा लीजिए, next heading is log differentiation, ठीक है। अब हेडिंग लगा लीजिए log differentiation, ठीक है, logarithmic differentiation, logarithmic differentiation, logarithmic differentiation, ठीक है। <coughs> बेटा लॉग अरिथमेटिक differentiation में पहली बात याद रखिए कि हम लॉग लगाते कम है। पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, we take log, we take log on both side, on both side if function is in the form of, is in the form of fx की पावर fx, fx की पावर fx, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे बात ये कि हमें इंपॉर्टेंट क्यों है कि लॉग differentiation, जब हमारा नॉर्मल differentiation से काम चल रहा था तो हम लॉग differentiation करेंगे क्यों, वाई, क्यों हमसे इतनी मेहनत करवाई जा रही है, क्यों, क्यों करेंगे हम ऐसा, ठीक है। लॉग differentiation हम करेंगे क्यों, उसका आंसर है ये पॉइंट, उसका आंसर है ये पॉइंट कि लॉग आप तब लोगे या लॉग हम दोनों साइड, ये क्या लिखा है मैंने, we take log on both side, both side समझ रहे हो ना, एलएचएस और आरएचएस, ठीक है। दो साइड होती है हमारे पास, एक एलएचएस लेफ्ट हैंड साइड और एक राइट हैंड साइड। तो बेटा दोनों साइड में हम लॉग कब लेंगे, if function is in the form of fx की पावर fx। अगर फंक्शन के ऊपर एक फंक्शन है, अगर फंक्शन की पावर फंक्शन है तो हम क्या लेंगे, वहां लॉग ले, लॉग लेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे अब तक हमने क्या देखा है, हमने हमने एक्स क्यूब देखा हुआ है अब तक हमने, यहां क्या होता है, ये x जो है वो क्या है, कोई फंक्शन है और उसकी पावर क्या है, उसकी पावर एक कांस्टेंट नंबर है, है ना। जैसे मैंने x to the power four लिखा तो बेटा x कोई फंक्शन है और उसकी पावर क्या है, एक कांस्टेंट टर्म है, ठीक है। मैंने x to the power minus one लिखा तो x क्या है, कोई फंक्शन है और उसकी पावर क्या है, कांस्टेंट टर्म है। तो इस सब का differentiation किससे हो जाएगा, x to the power n वाले फॉर्मूले से हो जाएगा। नॉर्मल differentiation है, यहां लॉग नहीं है, यहां लॉग की जरूरत नहीं है। मैं क्या बोल रहा हूं कि लॉग कहां लोगे बेटा, लॉग लोगे जहां फंक्शन के ऊपर फंक्शन है, जैसे x की पावर x है, समझ रहे हो ना। लॉग का लोगे जहां x की पावर x है, ऐसा कोई फंक्शन आ जाता है तब आप इसे लॉग लोगे, ठीक है। जैसे मैंने दिया क्वेश्चन आपको y is equal to x की पावर x, ये मैंने क्वेश्चन दिया आपको y is equal to x की पावर x। ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, starting taking log, taking log on both side, taking log on both side. बेटा दोनों साइड पे हम लॉग लेना स्टार्ट कर देते हैं ऐसे क्वेश्चन में, ठीक है। कैसे पता पड़ेगा, एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूं, लॉग हम क्यों लेंगे, लॉग की जरूरत क्या है, लॉग की जरूरत क्या है जब हमारा नॉर्मल differentiation से काम पर चल रहा था। अगर फंक्शन के ऊपर फंक्शन, अब तक जो differentiation कर रहे थे वो ऐसे कर रहे थे x cube x four, function के ऊपर जो पावर थी वो कांस्टेंट की थी, लेकिन बेटा यहां जो पावर होगी वो फंक्शन के ऊपर फंक्शन होगा, यानी x के ऊपर x, है ना, यानी एक फंक्शन है, अब इस फंक्शन के ऊपर जो पावर है वो देखो कांस्टेंट नंबर नहीं है, वो पावर हमारी कांस्टेंट नंबर नहीं है, वो पावर एक और फंक्शन है। तो जब भी फंक्शन के ऊपर फंक्शन जैसी कोई पावर होगी तो हम उसमें बेटा क्या करते हैं, उसमें हम लॉग लेते हैं दोनों साइड पे। ये बात मैंने बताई है कि लॉग लेकर के हम स्टार्टिंग करते हैं, दोनों साइड पे लॉग लेंगे और स्टार्टिंग करेंगे उसकी, ठीक है। तो हम पहचानेंगे कैसे बेटा लॉग वाला क्वेश्चन है, अगर फंक्शन के ऊपर फंक्शन होगा, फंक्शन के ऊपर जो पावर चढ़ी होगी वो फंक्शन होगी। ये वाली बात लिख लो, power is in form of, power is in form of function. जो पावर है वो हमारी किस फॉर्म में होगी, जो पावर है वो हमारी एक फंक्शन के फॉर्म में होगी। समझ पा रहे हो ना ये वाली चीज, जो पावर है वो किस फॉर्म में होगी, वो पावर हमारी एक फंक्शन के फॉर्म में होगी। अगर फंक्शन के ऊपर फंक्शन है तब लॉग लेंगे। अच्छा, लॉग लेकर के हम करते क्या है, कैसे differentiation करते हैं, ये वाली बात आई। तो इसके लिए मैं हम मैं इसी एग्जांपल से शुरुआत शुरुआत करता हूं। जैसे क्वेश्चन आया आपका, find find dy by dx, dy by dx, अब ये मत बोलना समझ नहीं आ रहा, dy by dx मैं कल ही क्लियर करा चुका हूं चेन रूल में, dy by dx का कोई सॉल्यूशन नहीं होता। अगर y का differentiation करने के लिए बोल रहा है तो आंसर क्या दोगे तुम, dy by dx दोगे, ठीक है। ऑफ द फंक्शन, आपको फंक्शन दिया हुआ है X की पावर x, ठीक है, x की पावर x एक फंक्शन दिया हुआ है, उसका हमें dy by dx का मतलब है डिफरेंशिएट करना, है ना, dy by dx का मतलब क्या है, डिफरेंशिएट करना, ठीक है। बेटा हमेशा जो भी फंक्शन दिया हुआ है उसको सबसे पहले y के इक्वल मान लेते हैं। अब हम थोड़ा स्टैंडर्ड differentiation सीख रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले जो भी फंक्शन दिया हुआ है उसको किसके इक्वल मान लोगे बेटा, उसको y के इक्वल मान लोगे। तो बेटा ये मैंने क्या लिख दिया, y की y is equal to x की पावर x, ठीक है। अब देखो जरा, यहां मेरा फंक्शन के ऊपर फंक्शन है, x के ऊपर x है। बेटा x की पावर कोई कांस्टेंट नंबर नहीं है, बल्कि x के ऊपर एक x है, यानी फंक्शन के ऊपर फंक्शन है। तो मैं स्टार्टिंग कैसे करूंगा, क्वेश्चन की स्टार्टिंग करूंगा मैं taking taking log on both side, taking log on both side, दोनों साइड पर एक लॉग लेना है हमें। तो दोनों साइड पे जब लॉग लोगे तो ये हो जाएगा log y और ये हो जाएगा log x to the power x। समझ रहे हो ना, मैंने बताया था ना जब भी फंक्शन के ऊपर फंक्शन होगा तो log लेते हैं दोनों साइड पे। तो ये वाली लाइन आप लिखोगे taking log on both side, हम दोनों साइड पे log ले रहे हैं। तो जब दोनों साइड पे log लाओगे तो ये y क्या बन जाएगा, log y, और ये क्या बन जाएगा, log x की पावर x। सिर्फ मैंने log ले लिया दोनों साइड पे। नाउ बेटा आप देखो इससे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस system wait wait a while, ठीक है। देखो इस log y को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, log y तो एज it is है, ठीक है। यहां हम प्रॉपर्टी लगाने जा रहे हैं log, log की, जो मैंने अभी आपको पढ़ाई थी। मैंने बताया था बेटा log x की पावर अगर m है तो उसको क्या लिखोगे, m log x लिखोगे। ये वाली बात पढ़ाई ना मैंने अभी कि अगर log x की पावर m है तो उसको क्या लिखोगे, m log x लिखोगे। तो बेटा अगर log x की पावर x है तो ये x यहां से उड़ के यहां पहले आ जाएगा, तो इसको क्या लिखोगे, x log x लिख लोगे। ये वाली बात समझ में आई? बस अब कुछ नहीं करना, अब आप डिफरेंशिएट करिए इसको सीधा, डिफरेंशिएट विद रेस्पेक्ट टू, हमेशा differentiation किसके रेस्पेक्ट में सिखाया मैंने आप लोगों को, x के रेस्पेक्ट में। बेटा x के रेस्पेक्ट में इसे डिफरेंशिएट कर दो, तो जब x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करोगे तो यहां लग जाएगा d over d x, d over d x of log y is equal to d over d x of x log x। अब देखो सारी चीजें जो तुम अब तक सीख गए हो वो सब मिक्स हो गई अब, ठीक है। अब क्वेश्चन मिक्स हो गए भाई, अब चेन रूल के भी क्वेश्चन, चेन रूल का कॉन्सेप्ट भी आ गया, लॉग का भी आ गया, सब एक साथ आ गया, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मुझे बेटा ये जो राइट हैंड साइड है मेरी d over d x of x log x, इसके साथ तो कोई इशू नहीं है क्योंकि यहां dx लिखा हुआ है और ऊपर का पूरा फंक्शन किसके रेस्पेक्ट में, X वाला ही है, फंक्शन x का है। यहां मुझे प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है भाई, यहां dx लिखा हुआ है और ये log y है, है ना, तो मतलब यहां क्या लगेगा, चेन रूल लगेगा। यहां क्या होना चाहिए था, यहां log x होना चाहिए था। अगर log x होता तो आंसर मैं देता वन अपॉन एक्स, बेटा उसके हिसाब से आंसर दूंगा one upon y multiply by जो x की जगह आ रहा है उसको डिफरेंशिएट कर दो। तो देखो x की जगह कौन आ रहा है, x की जगह y आ रहा है, तो इसको डिफरेंशिएट करोगे तो ये क्या हो जाएगा, dy over dx, ठीक है। अब यहां पर जब log वाला differentiation करोगे तो ये मैंने आपको लेक्चर नंबर टू में पढ़ाया था कि यहां पर बेटा दो फंक्शन है, एक है x और बेटा दूसरा है log x, ठीक है। तो ये हो गया बेटा मेरा फंक्शन वन और ये हो गया बेटा मेरा फंक्शन टू, ठीक है। दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो प्रोडक्ट रूल बच्चों को याद है, जब दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन बाहर, differentiation ऑफ सेकंड फंक्शन, बीच में हमेशा प्लस, सेकंड फंक्शन बाहर, differentiation ऑफ फर्स्ट फंक्शन, ठीक है। तो देखो यहां प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो x बाहर आ जाएगा, differentiation किसका करोगे, log x का, प्लस log x बाहर आ जाएगा, differentiation किसका करोगे, x बाहर आ गया differentiation log x का, log x बाहर आ गया differentiation x का, ठीक है। अब देखो ये वाला पार्ट तो सॉल्व हो चुका, one upon y dy by dx is equal to, यहां देखो x into x into बेटा log x का differentiation कितना होता है, वन अपॉन एक्स होता है, ठीक है, log x और बेटा इस x का differentiation कितना होता है, वन होता है, ठीक है। अब देखो बेटा x x कैंसिल हो गया, x x cancel हो गया, कितना बचा इधर, इधर हमारा वन ही बच रहा है, ठीक है। तो मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा one upon y dy by dx is equal to one plus log x, समझ रहे हो। अब देखो dy by dx is equal to, क्योंकि क्वेश्चन में हमने dy by dx की वैल्यू पूछी थी, ये जो बेटा जो वन अपॉन वाई है जब ये इधर आएगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा y into one plus log x, ठीक है। और y की वैल्यू भी आपको ऊपर क्वेश्चन में दे रखी थी, y की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है नहीं, देखो जरा यहां मैंने क्या बोला था कि फंक्शन को क्या मान लोगे कि y is equal to ये है, तो y की वैल्यू कितनी दे रखी है, y की वैल्यू दे रखी है x की पावर x। तो लास्ट में ये जो हमारा आंसर आया है इसमें सिर्फ क्या पुट करोगे, सिर्फ ये y की वैल्यू लगा दोगे। तो y की वैल्यू कितनी दे रखी थी, x की पावर x और वन प्लस log x, तो that will be our answer. बेटा सबसे इंपॉर्टेंट अगर differentiation में कुछ है, चाहे वो पैरामेट्रिक differentiation हो या फिर वो एक्सपोनेंशियल differentiation हो, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो लॉगरिथमेटिक differentiation है, क्योंकि अगर आपको लॉगरिथमेटिक differentiation पे आपका कमांड आ गया तो फिर differentiation बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। और लॉगरिथमेटिक differentiation के लिए हमें बेसिक्स चाहिए, वो सारे के सारे आपको पिछली वीडियो में मिल जाएंगे। तो आज ये पूरा लॉगरिथमेटिक differentiation के बारे में था। कल से हम कुछ क्वेश्चन और करेंगे जो लॉगरिथमेटिक differentiation के ही होंगे, इसी से शुरुआत करते हैं और एक नई फॉर्म ऑफ differentiation पे आएंगे, that is parametric differentiation, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो उसको जरूर लाइक कीजिए और B.com के लिए हम लोगों की ऐप पर, यासिर अली के ऐप पर आपको कोर्स मिल जाएगा, उस कोर्स को आप परचेज कर सकते हैं अगर आपको ये सारी वीडियो पसंद आ रही है। उसमें आपको business mathematics की रिकॉर्डेड क्लासेस और अकाउंट्स वगैरह जो भी आपके सब्जेक्ट होते हैं वो उसकी रिकॉर्डेड क्लासेस, लाइव क्लासेस सब वहां पर मिल जाएंगी, ठीक है। Okay, thank you.